तो Redmi ने अपना K20 Pro का जो प्रेमियम एडिशन है वो लॉंच कर दिया है अब ये स्मार्टफोन खासकर गेमर्स के लिए काफी खतरनाक सावित होने वाला है तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में इस स्मार्टफोन के फीचर स्प्राइज और स्पेसिफिकेशन के वारे में तो लेस गो तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर की तो इसमें हमें 2.84 GHz Octa-Core Qualcomm Snapdragon 855 Plus का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो की काफी तागत बर है इसके अलाब बात करें फोन के ओपरेटिंग सिस्टम की तो Android 9PiBiz MIUI 10 पर ये स्मार्टफोन काम करता है अब आती है बात इस स्मार्टफोन के कैमरा फीचर्स की तो ट्रपल रियर कैमरा सेटप देखने को मिलता है जहाँ पर मेन कैमरा 48MP का जोगी सोनी IMX 586 सेंसर के साथ में आता है और FI 1.75 इसका पचर देखने को मिलता है सेकेंडरी कैमरा 13MP का अल्टरा वाइड एंग जोगी काफी ठीक ठाक है कैमरा की मावले में अब बात आती है फोन के सेल्फी कैमरा की तो 20MP का पॉप अप सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है जोगी emergency drop production के साथ में आता है तो मतलब ये भी एक अच्छी चीज़ है रेडमी के इस फोन में अब आती है बात फोन की वीडियो इंचिस के full HD plus horizon AMOLED डिस्पले देखने को मिलती है जहांपर फोन के friend और back panel याने की दोनों ही side में हमें Corning Gorilla Glass 5 का production देखने को मिलता है बाग के लिया है फोन में वैटरी की तो 4000 mAh की वैटरी देखने को मिलती है जोगी 27W fast charging support के साथ में आती है security की बात करें तो फोन में 7th generation इंडिस्पले fingerprint scanner के साथ साथ pop up face unlock हमें देखने को मिलता है मतलब सुरक्षा बिलुकुल कड़क है अब बात आती है फोन के color variants की तो 5 color options इसमें हमें देखने को मिलते हैं पहला Glacier Willow, Flame Red, Carbon Black, Water Honey और Black Make Edition जोगी अभी latest color launch किया गया है और ये color हमें Redmi K20 Pro का भी देखने को मिलता ह जोगी फिलाल ही launch हुआ है अब बात करें फोन की कीमत के बारे में तो इसके 3 storage variants लॉंच हुए एक तो 8GB RAM के साथ में 128GB internal storage जोगी 27,000 रुपे की कीमत में आता है दूसरा 8GB RAM के साथ में 512GB internal storage जोगी 30,000 रुपे की कीमत में आता है और तीसरा 12GB RAM के साथ में 512GB internal storage जिसे आप सकते हैं 32,000 रुपए की कीमत में फिलाल ये स्मार्टफोन चाइना में लॉंच हुआ है बात करें हिंदुस्तान की तो ये अगले महीने तक हिंदुस्तान में आ सकता है ऐसी उमीद है अब यहाँ पर Redmi K20 Pro और Redmi K20 Pro का जो ये special edition है इसमें अगर हम फर्क की बात करें तो इस्टोरेज, RAM और प्रोसेसर का फर्क है बाग की जो फर्क है वो है इन दोनों की कीमत को लेकर तो मतलब बाग की स्मार्टफोन ये वाला गेमर्स के लिए काफी खतरनाग होने वाला तो फलाल बस इस वीडियो में यही थी उस जानकरी जो हमने आपके साथ में साल जागी है अगर आपका कुई सवाल है, सजेशन है तो कॉमेंट करके जरूर बताएं वाग वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें, शेर करें अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाएं कि टेकनोलोजी से रिलेटिड हर नई प्राने जानकरी मिलती हैं आपको इस चैनल पे अपने खुद की भाशा हिंदी में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद वेरी मच